Good morning बच्चों, आज की क्लास में हम कुछ स्पेशल टाइप के मेथड डिस्कस करेंगे to calculate the percentage error और एब्सोल्यूट एरर, राइट। आप लोगों को काफ़ी परेशानी होती होगी जब हम इस टाइप के कुछ प्रॉब्लम्स देखते हैं जिनमें सपोज करते हैं कि हमने लगा लिया पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर। ये हमारे पास उसका फॉर्मूला होता है। क्या होता है formula? 1 upon R equivalent is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2, right. अब ये हमारे पास R1 और R2 की वैल्यूज दी गई हैं, ओके। तो हमारे R equivalent में कितने परसेंटेज एरर या एब्सोल्यूट एरर कितनी आएगी ये हम कैसे निकालेंगे, राइट। <clears throat> Last time पे लास्ट वीडियो मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताया था, एक तरीका बताया था जिसमें हम क्या कर रहे थे कि डिफ्रेंशिएट करके एक तरीका बताया था जिसमें हमने एक शॉर्ट ट्रिक देखी थी जिसमें हम बड़ी इजीली कैलकुलेट कर पा रहे थे एरर, परसेंटेज एरर या फिर रिलेटिव एरर, ओके। आज हम देखेंगे कि इस टाइप की प्रॉब्लम जैसे एक ये हो गई और 1 upon F is equal to 1 upon V minus 1 upon U या फिर 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U, okay. तो इस टाइप के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम क्या मेथड यूज करेंगे? तो इनको सॉल्व करने के लिए, इनका परसेंटेज एरर या फिर एब्सोल्यूट एरर निकालने के लिए बच्चों इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बड़ी आसानी से हम कर सकते हैं। जस्ट हमें क्या करना है, इसे डिफ्रेंशिएट कर देना है, ओके। कोई भी अगर ऐसा समस्या आ रही है आपको जहां आपका फॉर्मूला नहीं पता चल पा रहा है कैसे करना है, तो एक सबसे आसान तरीका है क्या, डिफ्रेंशिएशन का, ओके। डिफ्रेंशिएट कर दो और उससे हम परसेंटेज एरर या रिलेटिव एरर बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। और एक बार परसेंटेज एरर या रिलेटिव एरर निकल आई तो हम एब्सोल्यूट एरर भी निकाल सकते हैं। देखते हैं मेथड क्या है। जैसे सपोज करते हैं हम इसी को लेके चलते हैं आगे, ठीक। इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, कोई भी पैरामीटर ले लेते हैं हम। सपोज करें हमने कि t ले लिया, t के रिस्पेक्ट में हमने पूरी इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट कर दिया, तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, माइनस में 1 upon R square d r by d t is equal to, ये आ जाएगा माइनस में 1 अपॉन R1 square और ये आ जाएगा हमारे पास कितना, d r by d r1 by d t and minus में 1 अपॉन R2 square और ये आ जाता है d r2 upon d t आ जाता है, राइट।
अब ये यहां से माइनस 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 सारा कैंसिल आउट हो जाएगा और dt dt भी कैंसिल आउट कर दो, ठीक है। और ये हमारे पास क्या है, ये एरर आ जाती है dr, बहुत छोटी सी एरर, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, डेल्टा r लिख सकते हैं। तो ये क्या आ गया, delta r is equal to, ये आ गया delta r upon r square is equal to delta r1 upon r1 square plus delta r2 upon r2 square, right. तो इस तरीके से जो है हमने क्या किया, हमारे पास एरर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला आ गया। ये क्लियर बात है सबको, ठीक है। तो अब देखते हैं इसे कैसे हम, अब इसके ऊपर जैसे सिमिलरली हम यहाँ पे लगा सकते हैं, इसका भी मैं एक बार देख लेता हूँ एग्जाम्पल। अब देखते हैं, जैसे सपोज करते हैं हमारे पास लेंस फॉर्मूला दे रखा है, <clears throat> तो लेंस फॉर्मूले में कैसे करेंगे, लेंस फॉर्मूला हमारे पास आ गया 1 upon f is equal to 1 upon v minus 1 upon u, right. अब इसको भी हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये क्या आ जाता है, माइनस में 1 अपॉन एफ स्क्वायर और ये आ जाता है df upon dt। Again मैंने t के रिस्पेक्ट में कर दिया, ये माइनस 1 अपॉन we square और ये आ जाता है dv by dt and minus minus plus आ जाएगा, <clears throat> ये आ जाएगा 1 अपॉन you square और ये आ जाता है du by dt आ जाता है, राइट। फिर से अगेन हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, हम माइनस माइनस सारा कैंसिल आउट कर देते हैं और dt से dt cancel out कर देते हैं। माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा क्या, df upon f square is equal to आ जाएगा डेल्टा v। इसको df को हम डेल्टा से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, राइट। तो ये delta f upon f square is equal to delta v upon v square और ये आ जाएगा minus delta u upon u square, right. तो इस तरीके से हमारे पास मिल गया। लेकिन हमें पता है कि जब भी हम एरर को रिपोर्ट करते हैं तो हमेशा हम क्या लेते हैं, हमेशा हम प्लस का साइन लेते हैं, ओके। तो प्लस का साइन हमेशा हमें लेना है और delta f upon f square is equal to delta v upon v square plus delta u upon u square, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास क्या निकल आता है, एक ये फॉर्मूला निकल आता है जिससे कि हम फोकल लेंथ कैलकुलेशन में कितनी एरर आएगी यहां से हम निकाल सकते हैं, ओके। इस पे बेस में एक क्वेश्चन आप लोगों को कराऊंगा।
जो कि आया हुआ है अभी रिसेंट में ही। मैं आपको यह भी बताता हूं कि किस ईयर में आया है। ये 2021 में ही आया है, 1 सितंबर की सेकंड शिफ्ट में। अब मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन कराता हूं। जैसे हमारे पास दिया गया है R1 is equal to दिया गया है 4 प्लस माइनस 0.8 ओम, और यहां पे R2 दिया गया है 4 प्लस माइनस 0.4 ohm, right. R1 R2 की वैल्यूज आ गई। अब हमें निकालना है इसमें the equivalent resistance of the parallel combination will be. तो हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस एरर के साथ बताना है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। <clears throat> सबसे पहले तो हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। 1 upon R is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2। ये हमारे पास आ जाता है। 1 अपॉन R1 की वैल्यू हम रख लेते हैं यहाँ पे 1/4 प्लस 1/4, और ये क्या आ जाता है, ये आ जाता है 2/4 that is 2। तो R equivalent की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, 2 आ गई, राइट। ये हमारे पास R equivalent आ गया। अब हमें फॉर्मूला लगा लेते हैं जो हमने निकाला था रेजिस्टेंस वाले के लिए। तो ये क्या आया था, delta R by R square is equal to delta R1 upon R1 square plus delta R2 upon R2 square. अब हम इसमें वैल्यूज रख लेते हैं, तो वैल्यूज रख के देखते हैं क्या आएगा। ओके, तो ये हमारे पास क्या आ गया, डेल्टा आर हमें कैलकुलेट करना है और ये आ जाता है delta R upon R, R की वैल्यू थी 2 square is equal to delta R1। अब डेल्टा R1 की वैल्यू क्या है ये अभी हम जरा देख लेते हैं यहां से। यस, तो डेल्टा R1 की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 0.8 है, अपॉन are square, ये हमारे पास कितना आ जाएगा, 4 का स्क्वायर प्लस डेल्टा R2 की वैल्यू कितनी है, 0.4 है, और R2 की वैल्यू कितनी है, ये भी 4 स्क्वायर है। ओके, तो ये हमारे पास कितना आ जाता है, ये आ जाएगा यहां से <clears throat> 0.8 प्लस 0.4 ये हमारे पास आ जाएगा 1.2 और ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा 16, राइट। अब आगे चलते हैं तो ये क्या आ जाएगा, delta R upon 4 is equal to 1.2 upon 16 और ये आ जाता है कितना 4 और ये आ जाएगा, यहाँ से कैंसिल आउट करेंगे 0.3, तो यहाँ से डेल्टा आर की जो वैल्यू हमारे पास आ गई वो कितनी आ गई, ये आ जाती है 0.3। ओके, तो हमारे पास आर इक्विवेलेंट कितना आया था, ये आ गया था, और डेल्टा आर की वैल्यू क्या आ गई थी, ये आ गई थी। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे अब लिखूंगा फाइनल रिजल्ट तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आर इक्विवेलेंट 2 और plus minus 0.3। So this is our answer. Okay, clear है बच्चों सबको? तो ये इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर कोई हमारे पास ऐसा कुछ आ जाता है फॉर्मूला जिसका हमें स्टैंडर्ड फॉर्मूला नहीं पता है error analysis एरर कैलकुलेट करने के लिए, तो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएशन का मेथड लगा के हम इसे error analysis, परसेंटेज एरर या एब्सोल्यूट एरर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। Okay, thank you.